हेलो कॉमर्स के genius, myself Alka and welcome to our excellence family. चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं हमारी आज की वीडियो, जिसमें हम जानेंगे समाजवादी, पूंजीवादी एवं मिश्रित अर्थव्यवस्था में क्या अंतर है। अंतर जानने से पहले हम इन तीनों अर्थव्यवस्था के बारे में जानेंगे, ठीक है, कि इन तीनों अर्थव्यवस्था का क्या अंतर होता है और कौन से देश द्वारा इन अर्थव्यवस्था को अपनाया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो फर्स्ट यहाँ पर दी गई है समाजवादी अर्थव्यवस्था, जिसे हम नियंत्रित अर्थव्यवस्था के नाम से भी जानते हैं। केंद्र नियोजित अर्थव्यवस्था भी इसे कहा जाता है। अब समाजवादी अर्थव्यवस्था, इसके नाम से ही स्पष्ट है कि समाज के लोगों द्वारा चलाई जाने वाली अर्थव्यवस्था समाजवादी अर्थव्यवस्था होती है, जो सरकार के दिशा निर्देशों के आधार पर संचालित होती है और सरकार का इन पर नियंत्रण होता है। समाजवादी अर्थव्यवस्था पर सरकार का नियंत्रण होता है, इसलिए इसे हम केंद्र नियोजित अर्थव्यवस्था भी कहते हैं। ठीक है, और उत्तरी कोरिया, चीन, यहाँ पर समाजवादी अर्थव्यवस्था को ही अपनाया जा रहा है आज भी। ठीक, सेकंड हम यहाँ देखेंगे फ्रेंड्स पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, जिसे हम स्वतंत्र और बाजार अर्थव्यवस्था के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, याद रखना, कभी हमसे क्वेश्चन में ऐसे भी पूछा जा सकता है कि बाजार अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं, स्वतंत्र अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं। ऐसे दो नंबर में क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो हमें कंफ्यूज नहीं होना है। जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है उसे ही बाजार अर्थव्यवस्था और स्वतंत्र अर्थव्यवस्था कहते हैं। स्वतंत्र अर्थव्यवस्था इसे हम इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें व्यक्ति काम करने के लिए स्वतंत्र होता है, उसके कार्यों पर सरकार का कोई नियंत्रण नहीं होता, क्योंकि उत्पत्ति के जो संसाधन होते हैं, भूमि, श्रम, पूंजी, साहस, संगठन, ये इनके स्वयं के होते हैं। और बाजार अर्थव्यवस्था क्यों कहते हैं? क्योंकि बाजार से संबंधित जितने भी आर्थिक क्रियाकलाप होते हैं उन सबका निर्धारण बाजार की शक्तियों के आधार पर किया जाता है। जितने भी आर्थिक क्रियाकलाप होते हैं, कौन सा काम करना है, किस वस्तु का उत्पादन करना, किसका नहीं करना है, इन सब का निर्धारण बाजार को देखते हुए लिया जाता है। अगर बाजार में मांग ज़्यादा होती है तो ये वस्तु का उत्पादन करते हैं, अधिक मात्रा में करते हैं, जिसकी ज़्यादा मांग होती है उसके आधार पर ये उत्पादन करते हैं। ठीक है, और पूंजीवादी अर्थव्यवस्था ये पूंजीपतियों द्वारा चलाई जाती है, मतलब पूंजीपति पैसों के स्वामी। इन अर्थव्यवस्था, इस अर्थव्यवस्था का मुख्य उद्देश्य केवल लाभ कमाना ही होता है, यह लाभ के लिए ही काम करती है। ठीक है, जिस काम से इसे लाभ नहीं होता वो काम ये नहीं करती। और उत्पत्ति के संसाधन जो होते हैं उन पर इनका स्वयं का स्वामित्व होता है। ठीक है, एंड लास्ट है थर्ड, मिश्रित अर्थव्यवस्था।
ऐसी अर्थव्यवस्था जिसमें समाजवादी और पूंजीवादी दोनों अर्थव्यवस्था का समावेश है, उसे हम मिश्रित अर्थव्यवस्था कहते हैं। हमारे भारत देश की अर्थव्यवस्था मिश्रित अर्थव्यवस्था है। तो आया समझ में? समाजवादी अर्थव्यवस्था समाज के लोगों द्वारा चलाई जाती है, जिस पर सरकार का नियंत्रण होता है, इसलिए इसे हम केंद्र नियोजित अर्थव्यवस्था भी कहते हैं। ठीक है, और इसका मुख्य उद्देश्य जन कल्याण करना होता है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, इसे हम स्वतंत्र अर्थव्यवस्था, बाजार अर्थव्यवस्था भी कहते हैं। इसका मुख्य उद्देश्य लाभ कमाना होता है। अमेरिका, कनाडा, यहाँ कौन सी अर्थव्यवस्था को अपनाया गया? पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को। और मिश्रित अर्थव्यवस्था, भारत देश की अर्थव्यवस्था मिश्रित अर्थव्यवस्था है, जिसमें उत्पत्ति के संसाधनों पर निजी व्यक्ति का और सरकार का दोनों का स्वामित्व है। ठीक है, इसका मुख्य उद्देश्य लाभ कमाते हुए जन कल्याण करना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब आपको ये जो अर्थ मैंने समझाया है, इन अर्थ से ही अपन इनके बीच डिफरेंस क्रिएट करेंगे। ठीक है, तो पहला अंतर यहाँ हम पढ़ेंगे आर्थिक क्रियाओं पर नियंत्रण को लेकर। आर्थिक क्रियाओं पर नियंत्रण को लेकर यहाँ हम जानेंगे कि उत्पत्ति के संसाधनों पर या काम को लेकर जो निर्णय लिए जाते हैं उस बात का डिसीजन कौन लेता है या किसका नियंत्रण रहता है। तो लिखा है समाजवादी में कि आर्थिक क्रियाओं पर सरकार या केंद्र सरकार का नियंत्रण रहता है। अब सरकार के दिशा निर्देशों में संचालित हो रही है तो सरकार ही नियंत्रण लेगी। फिर पूंजीवादी में आर्थिक क्रियाओं पर बाजार की शक्तियों का नियंत्रण होता है। हमने पहले ही पढ़ा था इसे बाजार अर्थव्यवस्था क्यों कहते हैं, क्योंकि हर एक बात का निर्णय बाजार को देखकर लिया जाता है। ठीक, और मिश्रित अर्थव्यवस्था आर्थिक क्रियाओं पर बाजार की शक्तियों का प्रभाव होता है, किंतु नियंत्रण सरकार का ही रहता है। मतलब कार्य कौन सा करे इस बात का निर्णय तो बाजार को देखकर लिया जाता है, लेकिन उसको करे या नहीं करे इस बात का डिसीजन सरकार लेगी। ठीक है, फिर आगे देखो, सेकंड हमें यहाँ इसने बताया आर्थिक निर्णय। आर्थिक निर्णय को लेकर इसने क्या समझाया कि इसमें सामाजिक कल्याण को केंद्र में रखकर आर्थिक निर्णय लिए जाते हैं कि कौन से काम करें। फर्स्ट पॉइंट में हमने जाना आर्थिक निर्णय कौन ले रही है, सरकार। और सेकंड पॉइंट में हम जान रहे हैं आर्थिक निर्णय किसको लेकर लिया जाता है, किसको ध्यान में रखकर लेकर लिया जाता है, तो सामाजिक कल्याण को। और पूंजीवादी का मुख्य उद्देश्य लाभ कमाना है, तो लाभार्जन को केंद्र में रखकर मतलब ध्यान में रखकर निर्णय लिया जाता है। और मिश्रित अर्थव्यवस्था का उद्देश्य जन कल्याण करना और लाभ कमाना, तो इन दोनों बातों को ध्यान में रखकर निर्णय लेती है। सामाजिक कल्याण तथा लाभार्जन दोनों को ही ध्यान में रखकर आर्थिक निर्णय लिए जाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, दो पॉइंट क्लियर हो गए। अब अगले पॉइंट पढ़ते हैं।
अगला हमें यहाँ दिया है इसने उपभोक्ता की स्थिति, मतलब उपभोक्ता किसी वस्तु को खरीदेगा तो किस आधार पर खरीदेगा। तो बताया गया है कि इस अर्थव्यवस्था में उपभोक्ता को केंद्रीय सत्ता द्वारा निर्धारित माल ही खरीदना पड़ता है, क्योंकि समाजवादी अर्थव्यवस्था का मुख्य उद्देश्य जनकल्याण करना होता है। इसमें सभी प्रकार का निर्णय सरकार लेती है। तो जैसे हम सोचते हैं ना कि सरकार जनता का भरण पोषण करती है तो किसके माध्यम से करती है, जो बीपीएल का कूपन होता है, जो कंट्रोल होते हैं जहाँ पर हमें केरोसिन, गेहूँ, शक्कर, दाल, ये सारी चीज़ें मिलती है, तो ये कौन उपलब्ध कराता है? सरकार ही तो हमें उपलब्ध कराती है और इसके माध्यम से ही तो जन कल्याण होता है। तो आया समझ में कि समाजवादी अर्थव्यवस्था में उपभोक्ता की स्थिति कैसी होती है वस्तु को लेकर, तो सरकार द्वारा जो वस्तु निर्धारित की गई है वही उपभोक्ता को खरीदनी होती है। जैसे कंट्रोल में हमें गेहूं और शक्कर मिल रही है तो हम ये कहेंगे क्या कि नहीं हमें गेहूं नहीं चाहिए, गेहूं की जगह चावल चाहिए, जो सरकार ने निर्धारित किया वही हमें खरीदना पड़ता है। ठीक है, अब देखो समाजवादी इस अर्थव्यवस्था सॉरी पूंजीवादी में इस अर्थव्यवस्था में उपभोक्ता अपनी पसंद के अनुसार माल खरीदने के लिए स्वतंत्र होता है क्योंकि वो सक्षम होता है। फिर मिश्रित में देखो उपभोक्ता की सार्वभौमिकता बनी रहती है किंतु सार्वजनिक वितरण प्रणाली उपभोक्ता को आवश्यक वस्तु की पूंजी निश्चित करती है। मतलब उपभोक्ता की सार्वभौमिकता बनी रहती है, उपभोक्ता चाहे जहां से वस्तु खरीद सकता है, लेकिन बोला गया कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली उपभोक्ता को आवश्यक वस्तु की पूंजी सुनिश्चित करती है कि जो सरकार द्वारा जो वस्तु जनकल्याण के लिए उपलब्ध कराई जा रही है तो उसकी पूंजी भी निश्चित होती है कि आप चाहो तो दुकान से शक्कर खरीदो और आप चाहो तो बीपीएल का कूपन बना के कंट्रोल से शक्कर खरीदो। ठीक है, फिर अगला देखो संसाधनों पर नियंत्रण। इसमें लिखा है संसाधनों पर नियंत्रण सरकार के हाथों में रहता है और सरकार ही निर्णय करती है कि बाजार में विक्रय किस मूल्य पर किया जाए। ठीक है, संसाधन जितने भी होते हैं वो सरकार के नियंत्रण में होते हैं, समाज के लोगों द्वारा केवल काम किया जाता है। तो जो भी वस्तु उत्पादित होती है उसकी क्या कीमत रखनी है, किस कीमत पर उसका विक्रय करना है, इस बात का निर्धारण कौन लेगी? सरकार। पूंजीवादी में देखो संसाधनों पर नियंत्रण लोगों के हाथों में रहता है, माल तथा सेवा की कीमत का निर्धारण बाजार के द्वारा होता है, इसलिए इसे हम बाजार अर्थव्यवस्था भी कहते हैं। आ गया समझ में? निजी व्यक्ति का स्वामित्व है, निजी व्यक्ति मालिक है तो निजी व्यक्ति ही निर्णय करेगा कि वस्तु की कीमत क्या रखूं। बाजार में देखेगा कि अगर उसके द्वारा उत्पादित वस्तु अधिक है तो वो क्या करेगा, कीमत सामान्य रखेगा, और वस्तु कम उत्पादित है और मांग ज़्यादा है तो वस्तु की कीमत अधिक रख देगा। मिश्रित में देखो, संसाधनों का नियंत्रण सरकार और लोगों दोनों का होता है, किंतु आवश्यक वस्तु की कीमत पर नियंत्रण सरकार का ही रहता है। आवश्यक वस्तु जो हमारे जीवन के लिए होती है, जैसे गेहूं है, दवाइयाँ है, तो कुछ वस्तु ऐसी होती है जिनकी कीमत सरकार के द्वारा निर्धारित होती है। ठीक है, एंड लास्ट देखेंगे हम आर्थिक क्रियाओं का प्रभुत्व या आर्थिक क्रियाओं पर प्रभुत्व मतलब होता है अधिकार, कि आर्थिक क्रियाएं जो होती है उस पर किसका स्वामित्व होता है। ठीक है, तो आर्थिक क्रियाओं पर सार्वजनिक क्षेत्र का प्रभुत्व रहता है, आर्थिक क्रियाओं पर निजी क्षेत्र का प्रभुत्व रहता है। सार्वजनिक क्षेत्र मतलब सामाजिक अर्थव्यवस्था सरकार के दिशा निर्देशों से संचालित हो रही है, सरकार का नियंत्रण। पूंजीवादी निजी व्यक्तियों द्वारा संचालित हो रही है तो निजी व्यक्तियों का नियंत्रण, और मिश्रित दोनों का समावेश है तो सार्वजनिक तथा निजी दोनों क्षेत्रों का आर्थिक क्रियाओं पर अधिकार होता है। तो इस तरीके से हमने कुछ पॉइंट से समझा कि समाजवादी, पूंजीवादी और मिश्रित अर्थव्यवस्था में क्या अंतर है। अब अगर आपको किसी भी पॉइंट को लेकर कोई भी डाउट होता है तो कमेंट्स बॉक्स में लिखकर डाउट को दूर करना है। ठीक है friends, thanks for watching this video, bye bye.